चलिए अब कुछ मीठा बनाते हैं और वो भी फटाफट। ये मुझे अच्छा लगता है इसलिए ले लिया। और इसमें क्या करना है, ये मेरे पास ब्राउन शुगर है और ब्राउन शुगर लेकर जरा मैं इसकी चाशनी बना लेता हूं। और ये सिंपल सी रेसिपी है, वैसे मुश्किल तो मैं बताता ही नहीं हूं ना कुछ। और क्या करना है इसमें, इसमें हमें चाहिए साबूदाना। साबूदाने को आपने उबालना है, पानी लेके पानी में उबालें और फिर देखें इसका जो रंग है ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और फिर इसे चिल कर लें। और बस अब बहुत ही सिंपल है, ये साबूदाना लिया, ये चिल्ड साबूदाना ग्लास के अंदर, कुछ आइस क्यूब्स चाहिए, क्रश्ड आइस भी अच्छी लगती है, खैर तो आइस क्यूब्स इसमें डाल देते हैं। ये लीजिए। अब एक काम करें, ये जो ब्राउन शुगर का सिरप है ये इसमें डालें, इसे मीठा करने के लिए। लेकिन अभी ये डिश कंप्लीट नहीं है। कंप्लीट कैसे होगी? कंप्लीट होगी ये coconut milk डाल के। तो ये डालें coconut milk, बस इसे मिक्स कर लें, यानी ठंडा ठंडा चिल्ड sago. और अब क्या करना है, बस इसी तरह से ब्राउन शुगर जो है उसका टेस्ट ही अपना अलग है। इसे इसी तरह से ठंडा ठंडा परोसना है। साबूदाना अच्छी तरह से कुक हुआ होना चाहिए, चिल्ड हुआ होना चाहिए, ढेर सारी बर्फ, coconut milk, brown rice, rice नहीं, आइस और ब्राउन शुगर और अच्छा सा ग्लास। नोट करें इसके इंग्रेडिएंट्स और उसके बाद इसका एक रिकैप। है ना आसान? Iced coconut milk with sago के लिए हमें चाहिए 4 कप नारियल का दूध, 1 कप साबूदाना पानी में भीगा हुआ, 3/4 कप ब्राउन शुगर और बर्फ आवश्यकता अनुसार। इसे बनाने के लिए ब्राउन शुगर में 1 कप पानी डालकर पकाएं और इसकी पतली चाशनी बनाकर इसे ठंडा करके रेफ्रिजरेट कर दें। साबूदाने में 2 कप पानी डालकर इसे पका लें और इसे भी ठंडा कर लें। इसे सर्व करने के लिए एक सर्विंग ग्लास में साबूदाना डालें, इसमें बर्फ और थोड़ा ब्राउन शुगर का तैयार सिरप डालकर मिक्स करें और इसमें नारियल का दूध डालकर तुरंत सर्व करें ठंडा ठंडा।